Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग infectious disease का जो हमारा चैप्टर चल रहा था उसमें next lecture, lecture number seven, HIV and opportunistic infections, है ना। hiv जो हमारा मेन कॉज होता है उसकी वजह से अपॉर्चुनिटी, कुछ इन्फेक्शन ऑटोमेटिक आने शुरू हो जाते हैं बॉडी के अंदर। क्या मतलब है इसका? hiv क्या करता है, आपका इम्यून सिस्टम को वीक कर देता है। उसकी वजह से कुछ छोटे मोटे इन्फेक्शन जो नॉर्मली हमारी बॉडी लड़ लिया करती थी, उनको आने नहीं देती थी, वो इन्फेक्शन भी आने स्टार्ट हो जाते हैं, तो उनको अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन कहते हैं, उनको अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, ठीक है ना। तो आओ समझते हैं hiv के बारे में। हम लोग जानते हैं, काफी कुछ बातें जानते हैं। इवन क्लास ट्वेल्थ में जो बायो वाले बच्चे हैं उन्होंने hiv को काफी डिटेल में पढ़ रखा है। दिक्कत आएगी थोड़ा सा, जो मैथ साइड से बच्चे हैं उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है, टफ बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। ओके, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन से। तो hiv क्या है? hiv का full form very important, one marks question के लिए, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। ऐसा वायरस जो ह्यूमन का जो इम्यून सिस्टम होता है ना उसको डेफिशिएट कर देता है, कम कर देता है। यानी कि जब हम देखेंगे अभी किस तरीके से जो हमारे सेल्स हैं, ठीक है ना, जो हमारे सेल्स हैं, ठीक है, तुम लोगों ने पढ़ा होगा हेल्पर टी, टी सेल्स के बारे में पढ़ा होगा ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में। जो लड़ने का काम करते हैं उनको क्या कर देते हैं, मार काटते हैं, उनको बेकार कर देते हैं। या फिर यूं समझ लें कि वो जो सेल्स होते हैं इन hiv वायरस के ऊपर काम नहीं करते हैं क्योंकि वो सेल्स उसको पहचान नहीं पाते हैं। आओ देखते हैं आगे। तो HIV is a virus, एक वायरस है that attacks the body immune system, है ना, बॉडी के इम्यून सिस्टम पे अटैक करता है, ये उसी को कमजोर कर देगा। यानी कि हमारे जो मेन कहते हैं ना, हमारी बॉडी का जो लड़ने वाला सिस्टम है उसको बर्बाद करता है। If HIV is not treated it can lead to AIDS. अगर hiv को ट्रीट ना किया जाए तो वो उसके बाद एड्स में कन्वर्ट हो जाता है। ध्यान रखना इस चीज का। hiv को ट्रीट ना किया गया, hiv इन्फेक्शन हो गया है और उसको ठीक ना किया गया तो वो धीरे धीरे एड्स में बदल जाएगा। एड्स क्या होता है? Acquired immuno deficiency syndrome. कई बार बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन आप टीचर तुमसे पूछ लेगा, बताओ एड्स क्या बीमारी है, is AIDS is a disease? तो ये आंसर है नो, एड्स बीमारी नहीं है। एड्स क्या है? सिंड्रोम है। सिंड्रोम मतलब क्या होता है? जब आपका इम्यून सिस्टम वीक हो गया तो आपको खांसी हो गई, फीवर आ रहा है, जुकाम हो गया, है ना, कुछ और दिक्कतें होगी, तो बहुत सारी बीमारियां आपको जब पकड़ लेती हैं और उसकी वजह से जब क्या होती है, डेथ होती है, तो वो एड्स कहलाता है, ठीक है ना। बहुत सारी छोटी मोटी बीमारी, क्यों खांसी सर्दी जुकाम जो हमको नहीं पकड़ना चाहिए था क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग था, बट hiv की वजह से वीक हो गया, ठीक है। तो एड्स डिजीज नहीं है, सिंड्रोम है। बात समझ में आ गई। तो HIV human immunodeficiency virus is a unique type of virus, एक अलग यूनिक है, एक अनोखा वायरस है, ठीक है ना। क्यों उसको यूनिक कहा गया है, आओ देखते हैं इसको यूनिक क्यों कहा गया है। हम्म, ओके, हाँ, फोन साइलेंट कर दिया। Is a unique type of virus that is a retrovirus. Again one marks question, कैसा वायरस है ये? रिट्रोवायरस है। रिट्रो मतलब हो गया रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, अगर तुम लोगों को याद हो, ठीक है। आ, बताता हूं मैं, ये चीज पढ़ी होगी, बायो वाले बच्चों ने पढ़ रखी होगी, मैथ वालों को थोड़ा दिक्कत आ सकता है, लेकिन शायद जानते हो। डीएनए अपने ऊपर क्या बनाता है? आरएनए। आरएनए फिर क्या बनाता है? प्रोटीन, ठीक है ना। डीएनए के ऊपर आरएनए बनता है और डीएनए अपने ऊपर वापस से क्या बनाता है? डीएनए। तो जब डीएनए वापस से अपने ऊपर डीएनए बनाता है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? रेप्लिकेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? रेप्लिकेशन कहते हैं। डीएनए जब आरएनए बनाता है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन। और आरएनए जो प्रोटीन बना रहा है इसको हम लोग क्या कहते हैं? ट्रांसलेशन कहते हैं। याद आई कुछ बातें? ठीक है। बट ये जो आरएनए पाया जाता है hiv के अंदर, ये अपने आरएनए के ऊपर वापस से अपना डीएनए क्रिएट कर लेता है, ठीक है ना। एक एंजाइम, वेरी इंपॉर्टेंट एंजाइम जिसका नाम है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन है ना, तो ट्रांसक्रिप्टेज, ट्रांसक्रिप्टेज, एस लग गया मतलब एंजाइम हो गया। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज आरएनए के ऊपर डीएनए बना रहा है, अनोखा बात समझ में आ रही है। आरएनए के ऊपर डीएनए बना ले जा रहा है, इसीलिए ये यूनिक है। अपने आरएनए के ऊपर क्या बनाता है? डीएनए बनाता है, और फिर उस डीएनए को हमारे सेल के साथ मिक्सअप करता है और कंट्रोल करता है। बात समझ में आ गई क्यों यूनिक है? Retrovirus, that is called retro reverse transcriptase virus that invade the T helper cells. किसके ऊपर अटैक करता है ये? हमारे टी हेल्पर सेल्स। उम्मीद करता हूं ये नाम जानते होगे, पहचानते होगे, भूल गए हो तो इसको जरा सा रिवाइज कर लेना। हमारी बॉडी में जो बी सेल्स, टी सेल्स होते हैं उसमें हेल्पर सेल्स होते हैं। टी सेल की तीन कैटेगरी होती है, है ना। एक होता है हेल्पर, और एक होता है सप्रेसर, और एक होता है किलर। तो ये हेल्पर टी सेल्स को क्या करता है? अटैक करता है। इन्हीं हेल्पर टी सेल्स को सी डी फोर सेल्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सी डी फोर सेल्स। नाम वेरी इंपॉर्टेंट है ना। In the body of the host, host मतलब जिसके ऊपर अटैक करेगा। डिफेंस मैकेनिज्म ऑफ पर्सन, यानी कि जो बॉडी, यही हमारा मेन क्या है, डिफेंस मैकेनिज्म। मतलब ये काम क्या कर रहे हैं, सिंपली बाहर से कोई आ गया तो ये बताते हैं हमारे डिफेंस सिस्टम को, भैया अटैक करो, कोई आ गया बाहर से। अब बताने वाला ही नहीं है कोई, तो ये लोग क्या अटैक करेंगे, ठीक है ना। यानी कि हमारी बॉडी का सिस्टम क्या अटैक करेगा, ठीक है। तो हेल्पर टी सेल्स के ऊपर अटैक करता है, याद रखेंगे। Then there is currently no effective cure, आज की तारीख में कोई भी इसका असरदार क्योर नहीं है। वंस पीपल गेट hiv, अगर किसी को एक बार hiv हो गया, they have it for life, पूरी जिंदगी रहेगा, खत्म नहीं होता कहीं भी। But with proper medical care HIV can be controlled. Proper medication हो, ठीक है, आप बीमारी से बचे रहें तो आप एक नॉर्मल जिंदगी जी सकते हैं।
People with HIV who get effective HIV treatment can live long healthy life and protect their partners. जिनको HIV का प्रॉपर ट्रीटमेंट मिल रहा है वो एक लंबी जिंदगी जीते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि मर ही जाएंगे जाकर के, स्वस्थ रहते हैं, ठीक है। बस क्या हो गया, केवल आपका इम्यून सिस्टम तो वीक हुआ है, तो यहां पर आपको ऐसे प्रिकॉशंस लेने कि आप बीमार ना पड़े। बस अगर आप बीमार नहीं पड़ते हैं तो आप एक नॉर्मल जिंदगी, पूरी लंबी जिंदगी आप जीते चले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, इसका क्या मतलब है, डेफिनेशन के तौर पे याद करेंगे इसको। आर इलनेस, ये वो बीमारियां हैं that occur more frequently, जो अक्सर हो जाती हैं, and are more severe in people with HIV. अब खांसी सर्दी जुकाम जो हो जाता है ठीक हो जाता है, लेकिन HIV वाले पेशेंट में ये खांसी सर्दी जुकाम बहुत हैवी होता है, इम्यून सिस्टम तो है नहीं ना, तो ठीक ही नहीं होता जल्दी, ठीक है। This is because they have damaged immune system. ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि क्यों ये छोटे मोटे, छोटी मोटी इलनेस बहुत खतरनाक हो जाती है, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम डैमेज हो चुका है। बात समझ में आई? अब वीकेंड इम्यून सिस्टम, एक कमजोर, वीकेंड मतलब कमजोर immune system make it harder for the body to fight off OI. कमजोर इम्यून सिस्टम जिस बॉडी में हो जाता है तो उसके लिए बड़ा मुश्किल होता है कि वो लड़ सके ओआई से, यानी कि अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन से। HIV रिलेटेड ओआईज इंक्लूड क्या क्या है जो जनरली हो जाता है, pneumonia, salmonella infection, candidiasis, toxoplasmosis and tuberculosis, ठीक है। ये बड़ा कॉमन है, ये कुछ ऐसे इन्फेक्शन जनरली हमारी बॉडी क्या कर लेती है, फाइट कर ले जाती है इनसे। लेकिन क्योंकि ये जो इन्फेक्शन है ना, मान के चलो हर जगह मौजूद हैं, हम रोज इनसे सामना कर रहे हैं, लेकिन हमारी बॉडी लड़ करके इनको खत्म कर देती है। इतनी गंदी गंदी जगहों पे जाते हैं हम लोग, गंदे गंदे हाथों से काम करते हैं ना, मतलब काम क्या करते हैं, सबसे बताऊं तो गंदे हाथों का क्या खाते हैं हम लोग, गोलगप्पा। <laughs> ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं हम लोग रोज खा भी रहे हैं इन, इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, लेकिन हमारी बॉडी उनसे लड़ ले जा रही है। लेकिन जब इम्यून सिस्टम हमारा नहीं होगा तो नहीं लड़ पाएगी। आगे आते हैं, for people with HIV the best protection against OI is to take HIV medicine every day. अगर उसे ओआई से बचना है तो सीधी सी बात है वो HIV मेडिसिन रोज लेता रहे प्रॉपर तरीके से। आगे आते हैं एटियोलॉजी, कॉज हम सबको पता है कॉज क्या है। कॉज में देखो जाहिर सी बात है HIV खुद एक क्या है, वायरस है, तो यहां पर हम लोग एड्स को लेकर चलेंगे। एड्स क्या है, एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी डिजीज है। It is disease caused by the retrovirus human immunodeficiency virus, ठीक है। तो यहां पर हम लोग एड्स को लेकर के बात करेंगे। And characterised by profound immuno, profound मतलब बहुत ज्यादा इम्यूनोसप्रेशन, इम्यून हमारा जो इम्यून सिस्टम बहुत ज्यादा सप्रेस हो जाएगा, गिर जाएगा। That leads to opportunistic infection, जिसकी वजह से जो अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन है वो आकर के हमारी बॉडी में पड़ जाएंगे, आना शुरू हो जाएंगे। Secondary neoplasm and neurological manifestation, secondary neoplasm, neoplasm पता है ना क्या होता है, ठीक है, और न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशन, न्यूरोलॉजिकल मतलब दिमागी जो खराबियां हैं यानी जो प्रॉब्लम्स हैं वो क्या होना, वो क्या हो जाएंगी, वो आना स्टार्ट हो जाएंगी। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से ये काम कर रहा है। टू टाइप्स, दो वैरायटी है इसकी, H I V one and H I V two, which are genetically different but has related forms. Genetically जिनके जेनेटिक पैटर्न तो अलग अलग है, लेकिन फॉर्म्स एक दूसरे से मिले हुए हैं, जुड़े हुए हैं। H I V one is most common type of type associated with AIDS in US, Europe and Central Africa. H I V two causes similar disease in West Africa and India. तो एच आई वी वन भी एड्स फैला रहा है, एच आई वी टू भी एड्स फैला रहा है, but H I V one in country में ज्यादा है, एच आई वी टू इस कंट्री में ज्यादा है, ठीक है ना। H I V two is transmitted less efficiently than H I V one. तो एच आई वी टू है वो उतना अच्छी तरीके, मतलब उतनी इफेक्टिवली ट्रांसमिट नहीं होता है जितना कि एच आई वी वन, ठीक है ना। ट्रांसमिटेड लेस एफिशिएंटली मतलब उतना ज्यादा नहीं फैलता है। फैलने का मतलब क्या हो गया, उतनी जल्दी आसानी से एक के दूसरी बॉडी में नहीं जाता है, बट एच आई वी वन बहुत जल्दी चला जाता है, इसीलिए इन कंट्रीज में ये एड्स वाली प्रॉब्लम थोड़ी ज्यादा है, ठीक है। बात समझ में आई? तो ये एटियोलॉजी है, हमको समझ में आ गई एटियोलॉजी, हम सबको पता है, ये बस नाम याद रख लेना है, ठीक है। एड्स का कारण क्या है। अब पैथोजेनेसिस समझते हैं, एच आई वी काम कैसे करता है, किस तरीके से पैथ अपने आप को ये प्रोग्रेस करता है। तो थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। पिक्चर थोड़ी सी कम क्लियर है, ओके, बट कोई बात नहीं, तुम लोग यहाँ पर एक काम कर सकते हो, ये जो वन टू थ्री स्टेप है ना, उसको क्या करोगे, यहाँ पर थोड़ा पिक्चर मेरे को चाहिए था इसलिए मैंने पिक्चर लेके आया, अदरवाइज तुम लोग क्या कर सकते हो, जो वन टू थ्री स्टेप्स हैं इनको डायरेक्ट एक टेबल बना के one two three four five six seven इस तरह से एक चार्ट बना करके लिख लेना, ठीक है ना। बाद में पिक्चर में इसलिए लेके आया कि पिक्चर थोड़ा जरूरी था। ये हमारा सी डी फोर सेल है, यानी कि हेल्पर सेल, ठीक है ना। उसके ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं जिसको हम सी डी फोर रिसेप्टर्स कहते हैं। ये जो रिसेप्टर्स होते हैं, ये रहा मेरा एच आई वी का, एच आई वी मतलब वायरस रहा मेरा, ठीक है। पहला क्या बोल रहा है, अच्छा H I V medicine in seven drug class जो हम आगे देखेंगे, stop H I V at different stages in the H I V life cycle. वो एच आई वी को अलग-अलग स्टेज पर रोकती है। तो ये जो पार्ट है ये, इसको चाहो तो यहां से हटा देना, अभी अभी इसकी हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। जितना भी ये वाला पार्ट है, ठीक है, इसकी हमें जरूरत नहीं है, क्योंकि ये दवाइयों के बारे में कि कुछ यहां रोक देंगी, कुछ यहां रोकेंगी, कुछ इस स्टेप में रोक देंगी, कुछ इस स्टेप में रोक देंगी। फिलहाल क्या होगा, बाइंडिंग। पहले स्टेप में क्या होता है, also called attachment, HIV binds, ठीक है, एच आई वी क्या कर रहा है, बाइंड्स कर रहा है, अटैचेस इटसेल्फ, ये जो एच आई वी है ये अपने आप को जोड़ रहा है इस रिसेप्टर से, ये रिसेप्टर होगा तो ही जुड़ेगा, अदरवाइज नहीं जुड़ेगा। To receptor on the surface of C D four cell, सबसे पहले स्टेप में इसने अपने आप को जोड़ा किससे, सी डी फोर रिसेप्टर से। देन फ्यूजन, जुड़ने के बाद ये देखो ये पूरा सेल अलग था, फिर ये पूरा का पूरा सेल ला करके इसने चिपका दिया अपना, फ्यूजन यानी कि जुड़ाव, पूरा पूरा सेल अपने सेल से चिपका दिया करके। द एच आई वी इन्वेलप, जो एच आई वी का इन्वेलप होता है, and C D four cell membrane, और सी डी फोर सेल की जो मेम्ब्रेन है देखो आपस में क्या करके फ्यूज करके joint together which allow H I V to enter the C D four cell. और इस तरीके से ये देखो इसका जो आर एन ए है एच आई वी का, ठीक है ना, ये क्या कर गया, सेल के अंदर एंटर कर गया। अब आर एन ए जब एंटर कर गया तो देखो ये है एच आई वी आर एन ए, ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस एंजाइम की हेल्प से इसने क्या बना लिया, डी एन ए बना लिया।
अब ये वाला जो डीएनए होगा, आओ देखें यहाँ पे क्या लिखा है, reverse transcription inside the CD four cell HIV release and uses reverse transcriptase, है ना, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस एंजाइम को यूज करता है एंड HIV एंजाइम जो कि एंजाइम है। क्वेश्चन आ सकता है which enzymes help HIV to, uh, to form DNA over RNA, तो नाम क्या होगा, reverse transcriptase. To convert its genetic material HIV RNA into HIV DNA, है ना, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस की हेल्प से आरएनए से डीएनए बना रहा है। The conversion of HIV RNA to HIV DNA allows HIV to enter the CD four cells nucleus. अब जब डीएनए बन जाता है, ये डीएनए क्या होता है, इस डीएनए, क्योंकि ये डीएनए है, ठीक है, इसके अंदर आके बना, तो ये डीएनए इस सेल के न्यूक्लियस है ना, membrane of the CD four cell nucleus, इसके न्यूक्लियस में एंटर कर जाता है। क्या कर जाता है, न्यूक्लियस में। अब न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, डीएनए होता है, हमारा वाला डीएनए होगा। अब आगे देखते हैं, कहानी समझते जाओ। With the cells genetic material cell DNA, ठीक है ना। हुआ क्या, ये वाला डीएनए हमारे वाले सेल के अंदर चला गया। अब देखो स्टेप नंबर फोर, थर्ड के बाद आए फोर्थ पे, जो इंटीग्रेस, इंटीग्रेस मतलब जोड़ने वाला, ये जो एंजाइम है ये क्या करेगा, डीएनए जो था HIV का उसको हमारे डीएनए में लाके जोड़ देगा। अब हमारे डीएनए में जुड़ने की वजह से ये हमारे डीएनए का पार्ट हो गया। अब जो भी चीज ये बनाएगा तो हमारा डीएनए उसको बनाने में हेल्प करेगा, और वो जो पार्ट जब बाहर निकल के आएगा हमारी बॉडी उसको अपना ही हिस्सा मानेगी और डिस्ट्रॉय नहीं करेगी। यानी कि यहां से अब जो प्रोटीन बनेगी, मतलब जो आरएनए बन के बाहर आएगा वो आरएनए क्या होगा, ये जो आरएनए बन के बाहर आ रहा है हमारी बॉडी उसको मारेगी नहीं। क्यों? ये आरएनए तो हमारा ही डीएनए बनवा रहा है, तो उसको वो दुश्मन नहीं समझती। बस ये सबसे बड़ी दिक्कत आती है यहां पर कि क्यों HIV खतरनाक है। Integration inside the CD four cell nucleus HIV releases integrase. जो जो HIV है ये क्या रिलीज कर रहा है, इंटीग्रेस रिलीज करता है। ध्यान रखना इंटीग्रेस कौन रिलीज कर रहा है, ये रिलीज कर रहा है, ठीक है। And HIV enzyme, HIV uses integrase to insert, insert मतलब integration its viral DNA into the DNA of the CD four cell. इस इंटीग्रेस की हेल्प से वो फाइनली बीच में कट मार के खुद को अपना आपको जोड़ लेता है, ठीक है ना। तो ये आ गया HIV डीएनए, ये हो गया सी डी फोर सेल का डीएनए, बीच में आ गया ये। फोर्थ का फिफ्थ पे आते हैं, अब रेप्लिकेशन करेगा ये, यानी कि अपने ऊपर नया डीएनए बनाएगा। Once integrated into CD4 cell DNA, HIV begins to use the machinery of the CD4 cell. अब वो इसका सारा सिस्टम इस्तेमाल करेगा to making long chain of HIV protein, ताकि अपनी काम की प्रोटीन बना सके। The protein chain are the building block of more HIV. वो जो प्रोटीन बनती है वो और HIV यानी कि ह्यूमन इम्यून वायरस को पैदा करती है, ठीक है। अब क्या होगा, इसने प्रोटीन बना ली, assembly new HIV protein and HIV RNA. यहां से इसने क्या बनाया, प्रोटीन भी बनाई और आरएनए भी बनाया। ये जाकर के असेंबल होंगी, move into the surface of the cell and assemble into the Immature non infectious HIV. अब ये क्या हो गए, असेंबल हो गए एक नए सेल में, और ये अभी क्या है, नॉन इन्फेक्शियस है, ठीक है, सेल के अंदर जब तक है। फिर ये बडिंग, फिर ये सी डी फोर सेल, देख रहे हो सी डी फोर सेल है, फिर ये सी डी फोर सेल से बाहर आ जाएंगे। Newly formed immature non infectious HIV pushes itself out of the host C D four cell. ये अपने आप को धीरे से सी डी फोर सेल से बाहर निकालेगा। The new HIV releases proteases and HIV enzyme protease break up the long protein chain in the immature virus creating the mature virus, ठीक है ना। जो यहां पर ये प्रोटीएस निकालता है वो प्रोटीएस क्या करेगा, break up the long protein chain, जो लॉन्ग प्रोटीन चेन होती है हमारी वाली, इसको ये ब्रेक कर देगा। जैसे ही इसको ब्रेक करता है ये एक इन्फेक्शियस वायरस में वापस से कन्वर्ट हो जाता है। अब जाकर के ये जो असेंबली है ये जाकर के दूसरा, ये फाइनली बन गया, आ गया। ये किसने तैयार किया, हमारे खुद के सेल ने तैयार किया। हमारे सेल ने एक नया hiv बना दिया। अब ये hiv दूसरे सेल को जाके इन्फेक्ट करेगा। अब क्योंकि ये हमारे ही सेल के द्वारा बनाया गया है तो हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम इसको दुश्मन नहीं समझता है। इस तरीके से नए सेल, हमारी खुद की बॉडी नए hiv बनाने में हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी के डीएनए को कौन कंट्रोल कर रहा है, hiv, है ना भाई। जो मेन कंट्रोलिंग पावर अब किसी और के हाथ में चलेगी, वो अपने हिसाब की चीजें बनवा रहा है। बात समझ में आ गई? ये कुछ मूवी जैसा सीन आ गया, आया, अटैक किया, गद्दी छीनी और राज किया वहां पे। अब अब धीरे धीरे वो अपने क्या बना रहा है, <laughs> अपनी टीम बढ़ा रहा है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा क्या करना है, इसको स्टेप बाय स्टेप छह सात लिख करके ऐसे स्टेप बाय स्टेप याद कर लोगे और डायग्राम अपने हिसाब से बनाना चाहो बना सकते हो, अदरवाइज डायग्राम की जरूरत नहीं है। आगे आते हैं स्टेजेस ऑफ HIV. HIV की स्टेजेस की बात करें तो सबसे पहले एक्यूट hiv, ठीक है, flu like symptoms that occur day to days to weeks after contracting HIV, ठीक है ना। कई मतलब हफ्तों तक या दिनों तक फ्लू रह सकता है, ये एक्यूट है, क्रोनिक बहुत लंबा हो जाएगा। आल्सो नोन एज लेटेंट और एसिम्टोमेटिक, यहां पर कोई लक्षण नहीं है। Can last for several year, यहां पर क्या कई सालों तक आपको कोई लक्षण नहीं दिखाई पड़ेगा, क्योंकि वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, शुरुआत में उतना ज्यादा नहीं हुआ ना, धीरे धीरे बढ़ेगा वो बॉडी में, तब तक हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिव है, लड़ रहा है, तब तक बाहर से कोई बीमारियां आ रही है तो। फिर आया था AIDS, occur when C D four cell counts fall below 200 cells per millimetre cube. जब सी डी फोर सेल की संख्या धीरे धीरे इतनी कम हो जाती है क्योंकि वो सेल को क्या अंदर मशीनरी कंट्रोल कर ली है और उनको फिर बाद में डिस्ट्रॉय भी कर देता है, जब उनकी संख्या 200 से भी कम हो जाती है तब जाकर के होता क्या है, makes a person vulnerable to opportunistic infection. अब उस पर्सन के ऊपर अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन यानी कि डिजीज वगैरह अटैक कर लेती हैं, अटैक कर सकती हैं, डिफाइनिंग एड्स कंडीशन, और यही कंडीशन एड्स को डिफाइन करती है। जब सी डी फोर सेल का ये वैल्यू याद कर लोगे किससे नीचे चला जाता है।
क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन जो ना बोलो वो है, सब है इसके अंदर, ठीक है। इम्यूनोलॉजिक ये याद कर लेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। White cell count C D four T four cell इसके नीचे हो जाएगा, अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन दिखाई पड़ेंगे, लिम्फेडेनोपैथी दिखाई पड़ेगी, फटीग थकान लगेगी, इंटेगुमेंट्री पुअर वाउंड हीलिंग, जख्म जल्दी से सही नहीं होंगे, स्किन लेसन जगह जगह जख्म हो सकते हैं, नाइट स्वेट्स रात को पसीना आएगा सोते हुए, ठीक है ना। रेस्पिरेटरी में क्या है, कफ आएगा, शॉर्टनेस इन ब्रीथ हो जाएगी, SOB, gastro diarrhoea, weight loss, तमाम ये सारे लक्षण है ना, कोई भी जो अपने हेडिंग के हिसाब से एक एक दो दो याद कर लोगे और वो मैनिफेस्टेशन, ठीक है, जो आसानी से याद हो जाए वो लिखोगे। क्लियर है। मैनेजमेंट क्या है, सबसे पहली बात क्या लिख दी है, इसका कोई क्योर नहीं है, क्योर मतलब परमानेंट इलाज नहीं है, हम सिर्फ इसको क्या कर सकते हैं, मतलब मेंटेन कर सकते हैं कि हाँ ज्यादा ना फैले, बिल्कुल ठीक नहीं कर सकते। गोल्स ऑफ HIV थेरेपी, इसके गोल्स क्या होते हैं, पहला goal improving the patient's quality of life, patient की क्वालिटी ऑफ लाइफ यानी कि जो जिंदगी जी रहा है उसको उसको इंप्रूव करवाना है, साफ सुथरा रहे, अच्छे तरीके से रहे, अच्छा खाए, ठीक है। रिड्यूसिंग मॉर्बिडिटी एंड मॉर्टेलिटी, कोशिश की जाएगी कि बीमारियां ना फैले और मौत ना हो। Restoring patient C D four cell count, कोशिश किया जाएगा C D four cell count बढ़ते रहे उसके, पूरे तो नहीं बढ़ पाएंगे ऑब्वियसली बात है, लेकिन एक मेंटेन रहे। प्रिवेंटिंग HIV रेप्लिकेशन, कोशिश की जाएगी hiv रेप्लिकेट ना करे। Reducing HIV viral load to undetectable level, ठीक है ना, इसको करेंगे, रिड्यूस करेंगे उसके वायरल को लोड को। Preventing and treating opportunistic infection, कोई इन्फेक्शन हो गया तो उसको ट्रीट करेंगे। Preventing HIV transmission from infected subject, कोशिश की जाएगी जिसको hiv है उससे दूसरे को ना फैले। क्लियर होगी बातें। तो ये सब इसके मैनेजमेंट के तरीके थे। फिलहाल अब नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में क्या है, पेशेंट को एजुकेट करना, providing social support to the patient, है ना, बिल्कुल ऐसा दुत्कार नहीं देना। बड़ा पहले ऐड आता था, किसी को एड्स होता था ना, बड़ा दूरदर्शन पे ऐड देखा होगा कि किसी को एड्स हो जाता है तो हम लोग उसको सोसाइटी से अलग कर देते हैं। ये नहीं करना भाई, उसको छूने से एड्स नहीं होगा, ठीक है ना। कैसे एड्स होगा, जिस इंसान को एड्स है उस इंसान के शरीर का फ्लूइड, थूक, ठीक है ना, खून, सीमेन, ये सब चीजें आपकी बॉडी से टच नहीं होना चाहिए। हाथ, इवन अगर आप उसको हाथ पकड़ते हो, गालों पे किस करते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके साथ में मान लो वो आपके बगल में जस्ट लेटा हुआ आपका रिश्तेदार है कोई, आप उसके साथ बैठे हो, बात कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस इतना ध्यान रखना है कि सामने वाले का कोई भी चीज़, जैसे अगर वो कोशिश की जाए कि वो अगर बात कर रहा है तो मुंह पे मास्क लगा के बात करे, थूक ना आए आपके ऊपर, इस चीज़ से बचना है बस केवल, ठीक है ना। अब क्या है, social support, regular exercise, adequate rest, पर्याप्त मात्रा में रेस्ट करें, अवॉइडिंग अल्कोहल ड्रिंकिंग, दारू ना पिए, उससे दिक्कतें होती है ना शरीर में, फिर कमजोरी आने लगती है। स्मोक को ना करे, eating healthy and nutritious diet, है ना, अच्छा खाए, न्यूट्रिशियस खाए। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में अब देखो यहाँ पर क्या है, ये थोड़ा सा तुमको ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको आईएमपी डाल लेना, तुमको यहां से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। फार्माकोलॉजी मैनेजमेंट की बात करें, HIV pharmacological treatment is achieved by using anti retroviral therapy, ART, one marks question note कर लो। एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी क्या होती है? एंटी रिट्रोवायरल, रिट्रोवायरस होते हैं उसके खिलाफ एंटी, ठीक है ना। ART combination attack HIV life cycle at different steps, ठीक है। जो स्टेप मैंने ऊपर दिखाए थे जहां से लाल बना हुआ था, कहां का अटैक करेंगे? Main classes of HIV anti anti retroviral drugs are entry inhibition, infu enfuvirtide जो है ना उसको एंट्री नहीं होने देगा। तो अगर मैं बात करूं यहां पर तो ये देखो है ना, मैंने बताया था एंट्री, तो शुरुआत में क्या नहीं होने देगा, एंट्री, बाइंडिंग है ही नहीं होने देगा। फिर कुछ लोग फ्यूजन में रोकेंगे, कुछ लोग रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में रोकेंगे, कुछ दवाइयां कहां रोकती हैं, फिर बडिंग में रोकती हैं, ठीक है। तो पहला हो गया एंट्री नहीं होने देगा, उसका एग्जांपल ये रहा। कुछ होंगे HIV protease inhibitor, HIV protease, जो hiv का प्रोटीएज है उसको प्रोटीएज को नहीं होने, प्रोटीएज का काम क्या था अभी समझ में आ जाएगा। हम्म, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, हम्म, ये है ना, इस प्रोटीएज की वजह से वो क्या हो रहा था, मैच्योर हो रहा था, इन्फेक्शियस बन रहा था, वो नहीं होने दिया जाएगा, ठीक है। तो बस यही ध्यान रखना है तुमको। HIV protease inhibitor example darunavir, ritonavir, atazanavir, वीर वीर लग रहा है। Reverse transcriptase inhibitor, reverse transcription नहीं होने देगा, यानी कि डीएनए नहीं बनने देगा। NRTI nucleoside reverse transcriptase inhibitors, example याद कर लोगे। NNTRI non nucleoside reverse transcriptase inhibitor, nucleoside को रोकने वाला और कुछ नॉन न्यूक्लियोसाइड होते हैं वो उसको रोकते हैं, ठीक है। तो ये इसका एग्जांपल है। इंटीग्रेस, इंटीग्रेस पता ना जो हमारे डीएनए में जोड़ता है, integrase strand transfer inhibitor, integrase को रोकने वाला, उसके कुछ एग्जांपल है राल्टेग्रावीर, डोलुटीजी, डोलुटीग्रावीर, ठीक है ना, नाम थोड़े से अजीब गरीब है, ठीक है। Example of ART combination, HIV और पीआई बेस्ड, ठीक है ना, then NSTI based, then NRTI based, then HIPI based. तो कॉम्बिनेशन है ये, ठीक है ना, कि दो चीजों को मिलाकर के जो बन रहे हैं, यानी कि यहाँ पे darunavir plus ritonavir plus tenofovir plus emtricitabine. बच्चे लोग कहेंगे सर खुद तो पढ़ नहीं पा रहे, हमसे बोल रहे पढ़ लो <laughs> ध्यान से, ठीक है ना। कैसे पढ़ोगे मैं बताता हूं, मैं जो हमेशा बताता हूं। जैसे क्या लिखा है ई एन एफ यू, तो इन्फू है ना, वीर टाइट, इन्फू वीर टाइट। मैं हमेशा बोलता हूं जरूरी नहीं है कि जो एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन निकल रहा है वही निकालो, अपने हिसाब से पढ़ रहा है। जैसे ये याद करना आसान रहेगा, दारू, दारूनावीर, ठीक है, रितो, नावीर, अटाजा नावीर, अटाजा नावीर। तो ऐसे आराम से पढ़ना है, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूँ तो इसलिए मेरे को भी दिक्कत हो रही है पढ़ने में। टीनोफोवीर, दिक्कत सबको होती है, है ना, हम भी इंसान हैं, तो इसमें ये नहीं घबराना कि सर नहीं पढ़ रहा तो हम कैसे करें, कुछ बच्चे ऐसा सोचने लगते हैं, इसलिए मैंने रुक के इसको वापस से प्रोनाउंस किया है और कोई वजह नहीं थी, ठीक है ना। तो याद रखेंगे कौन सा कहाँ पे अटैक कर रहा है, उसका एक एक दो दो एग्जाम्पल पर्याप्त है, इससे ज्यादा हमें कुछ नहीं करना। और ये अपना mind nurture ऐप का प्रमोशन आ गया, ठीक है। तो करना क्या है बेटा, देखो यहाँ पर ये फार्माकोलॉजिकल एक्शन है, ये तुम्हें थोड़े से कायदे से पढ़ने हैं, उसकी लाइफ साइकिल अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है ना, जरूरी है उसमें। और बाद बाकी तो सारी चीज़ें I think पता ही है, ठीक है। नंबर है मेरा, नोट्स का <laughs> लिंक डिस्क्रिप्शन में आ जाएगा, बाद बाकी अपना ऐप है, ठीक है। पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल the best.